हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये यूरोपियन टी टेन क्रिकेट चैंपियनशिप का जो ये चैंपियनशिप वीक चल रहा है, इसका जो नौवां मैच खेला जाएगा जर्मनी वर्सेस जर्सी की टीम के बीच में। इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको यहाँ पे सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच सत्रह अक्टूबर रात दस बजे से कर्टमा ओवल कर्टमा स्पेन में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें तो टी टेन का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी मैं आपको मेरे टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छा विकेट रहता है और यहाँ पे जो विकेट मिलते हैं वो पेसर्स को ज़्यादा मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग यहाँ पे अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं पहले जर्मनी की टीम की। तो दोस्तों यहाँ पे जर्मनी की टीम ने अभी इस सीरीज में एक ही मैच खेला और एक मैच इनका अभी चल रहा है। जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इस टाइम इनका एक मैच चल भी रहा है। अगर अब वो वाला मैच मैं देख के वीडियो बनाता तो फिर वीडियो मैं नहीं बना पाता क्योंकि टाइम निकल जाता इस मैच का, तो इस वजह से ये वीडियो मैंने पहले बना दी, आप लोग उस मैच को भी देख सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों इस मैच की हम लोग बात करें तो जर्मनी की टीम ने एक मैच खेला इस सीरीज में, जो कि अपना ये मैच ये जीत के आ रही है, यानी कि लास्ट मैच ये अपना जीत के आ रही है। तो आप ये चीज़ यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब आप लोग उसका स्कोर कार्ड भी देख सकते हो। उस मैच में उन्होंने एक सौ बत्तीस बनाए थे, आठवें ओवर में ये मैच इन्होंने जीत लिया था, चेसिंग करते हुए इन्होंने एक सौ बत्तीस रन का स्कोर किया था। तो आप ये चीज़ यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं जर्मनी की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में। तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो दोस्तों जमशेद खान अपने टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, आपको ओपनिंग करते हुए देखेंगे काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं। अगर आप इनका ओवरऑल देखोगे तो 35 मैच इन्होंने अभी तक टी टेन के खेले हैं, एक हज़ार छः रन हैं, तैंतीस का एवरेज है, इक्कीस ओवर की बॉलिंग है, पंद्रह विकेट है, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं। इस सीरीज में अभी एक ही मैच खेला जिसमें साठ not out की इनकी पारी रही है। अरिथरन वसीकरण का देखोगे अट्ठावन मैच तेरह सौ छिहत्तर रन, बत्तीस का एवरेज प्लस अट्ठावन मैच में अट्ठाईस ओवर आठ विकेट, लास्ट मैच में बारह बनाए। शाहिद अफरीदी जूनियर दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दो ओवर देते हैं, काफ़ी बेहतरीन हिटिंग करते हैं। लास्ट में भी चवालीस not out की इनकी पारी रही थी, एक विकेट भी निकाला था और पूरे दो ओवर की बॉलिंग कराई थी। जनप्रीत सिंह दोस्तों एक ठीक ठाक रिकॉर्ड रखते हैं, लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आई पर यह भी ओवरऑल ठीक ठाक रिकॉर्ड रखते हैं। अगर आप इनका देखोगे उन्नीस मैच में चार सौ अट्ठाईस रन हैं, अट्ठाईस का इनका एवरेज है, उन्नीस मैच में सोलह ओवर दस विकेट, तो इनका भी ठीक ठाक है। आप लोग इनको जीएल की टीम में जरूर ट्राई कर लेना।
ट्रिस्टन जुंगबर दोस्तों इनका देखोगे, इनका मुझे यहाँ पे अभी तक यहाँ पे कोई इनका स्टार्ट्स मुझे नहीं मिला है, पर अगर इनका स्टार्ट्स मुझे कोई मिलता है तो टेलीग्राम पे आपको दे दूंगा। वैसे इनका स्टार्ट्स मुझे यहाँ पे नहीं मिला, मैंने यहाँ पे बहुत इनका देखा पर नहीं मिला। तो इनको दोस्तों आप लोग जीएल की टीम में ही ट्राई कर लेना, क्योंकि टी टेन में ये पहली बार खेल रहे हैं और ओवरऑल इनका स्टार्ट्स भी नहीं पता, तो स्मॉल लीग में लेने का इनको कोई फ़ायदा नहीं है। फयाज खान नसेरी की दोस्तों बात करें, छत्तीस मैच तीन सौ सैंतालीस रन, अट्ठारह का एवरेज, छियासठ ओवर की बॉलिंग, उनतालीस विकेट, काफ़ी अच्छा रखते हैं, लगभग दो ओवर कराते हैं और लास्ट मैच में भी पूरे दो ओवर की बॉलिंग कराई, दो विकेट निकाले, काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छी हिटिंग भी करते हैं। सचिन मैंडी की दोस्तों बात करें, विकेट कीपिंग बल्ले विकेट कीपर बल्लेबाज है अपनी टीम के। अगर आप इनका देखोगे बाईस मैच खेले हैं, तीन सौ पाँच रन हैं, इक्यावन का एवरेज है। तो एवरेज आपको यहाँ पे इस वजह से ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि ये बैटिंग करने काफ़ी नीचे आते हैं और मोस्टली टाइम not out जाते हैं, तो इस वजह से एवरेज ज़्यादा है। हालांकि ओवरऑल देखोगे तो बाईस मैच में तीन सौ पाँच इनके रन है, तो इनको स्मॉल लीग में मत लेना क्योंकि बैटिंग करने काफ़ी नीचे आते हैं। जीएल की टीम में आप लोग ट्राई कर सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों इनके अलावा साजिद लियाकत हैं, तो यहाँ पे दोस्तों साजिद लियाकत की बात करें, 25 मैच में 270 रन हैं, 24 का इनका एवरेज है, 25 मैच में 41 ओवर की बॉलिंग, 21 विकेट। तो बॉलिंग ठीक ठाक कराई है, लास्ट मैच में सिर्फ एक ही ओवर मिला क्योंकि काफ़ी पिटाई हो गई थी, इस वजह से इनको दूसरा ओवर नहीं दिया गया। हालांकि ये भी अपने टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर लेते हैं और बॉलिंग भी ठीक ठाक कराई है, विकेट भी निकाले, तो इनको भी आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। गुलाम अहमदी दोस्तों ये रिसेंट में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। अगर आप इनका देखोगे 19 मैच में बयालीस इनके रन हैं, 10 का एवरेज है, 19 मैच में 33 ओवर 21 विकेट, तो ठीक ठाक बॉलिंग कराई है और इस सीरीज में एक मैच खेला जिसमें तीन विकेट निकाले हैं, पूरे दो ओवर की बॉलिंग कराई है। अब्दुल बशीर का देखोगे ये भी लगभग दो ओवर कराते हैं, तैंतालीस मैच में 417 रन है, 15 का इनका एवरेज है, तैंतालीस मैच में तिहत्तर ओवर सैंतीस विकेट। लास्ट मैच में पूरे दो ओवर कराए, एक विकेट निकाला। वॉल्टर बेहर दोस्तों ये भी अपने टीम के इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, बाईस मैच में इकतालीस ओवर की बॉलिंग है, बाईस विकेट है। लास्ट मैच में सिर्फ एक ओवर मिला, पर ये भी अपने टीम के इंपॉर्टेंट बॉलर हैं और दो ओवर लगभग कराते हैं। लास्ट मैच में इनको एक ओवर दिया गया, तो इनको भी आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर लेना। उनके इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे अब जो इनके बेंच पर प्लेयर बैठे हुए हैं आप लोग उनका भी यहाँ पे स्टार्ट्स देख के चल सकते हो। बाकी अगर इनमें से कोई खेलेगा तो वो टॉस के बाद में टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं जर्सी की टीम की। तो दोस्तों जर्सी की टीम की बात करें तो जर्सी की टीम ने दो मैच खेले हैं इस सीरीज में, जो कि दोनों के दोनों मैच ये टीम हार के आ रही है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट मैच में जर्सी की टीम ने एक सौ तिरपन बनाए थे, ये स्कोर इन्होंने चेस करते हुए बनाया था, यहाँ पे एक सौ तिरपन बनाए थे पाँच विकेट के नुकसान पे दस ओवर में। और जो सेकंड मैच हुआ उसमें छिहत्तर रन बना पाई नौ विकेट के नुकसान पे दस ओवर में। तो इस तरह से आप लोग इनका दोनों मैच का स्कोर भी यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं जर्सी की टीम की प्लेइंग लेवल और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में। तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे से समझ में आ जाए। तो दोस्तों यहाँ पे पैट्रिक गूजे विकेट कीपिंग में अगर आप देखोगे तो यही आपके पास बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं और और ओवरऑल भी देखोगे तो अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं। ग्यारह मैच में एक सौ इक्यावन रन है, बाईस का एवरेज, अच्छी हिटिंग करते हैं। फर्स्ट मैच में सैंतीस बनाए, लास्ट में जीरो पर गए। आशा ट्रिवे दोस्तों मस्ट पिक रहेंगे, ओपनिंग पर आ रहे हैं, ओवरऑल काफ़ी अच्छे हिटर है, दो ओवर भी करा रहे हैं और दोनों मैच में यहाँ पे ठीक ठाक इन्होंने किया है। जॉन्टी जेनर का देखोगे दो मैच खेले हैं, फर्स्ट में चालीस बनाए, सेकंड में इक्कीस बनाए। टी टेन में हालांकि पहली बार खेल रहे हैं पर ये अपनी टीम से टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेलते हैं, तो इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर है, तो काफ़ी अच्छा इनका अगर आप ओवरऑल देखोगे तो टी ट्वेंटी में उनतालीस मैच में नौ सौ रन हैं, उनतीस का एवरेज है, काफ़ी अच्छा यहाँ पर रिकॉर्ड रखते हैं। जूलियस सुमरेर का देखोगे दोस्तों, सॉरी सुमेरर का देखोगे पंद्रह मैच दो सौ ग्यारह रन तेईस का एवरेज प्लस पंद्रह मैच में दस ओवर की यहाँ पे बॉलिंग, सॉरी दोस्तों यहाँ पे तो यहाँ पे दोस्तों सुमेरर का तेईस का एवरेज है, पंद्रह मैच में दस ओवर की बॉलिंग है, तीन विकेट है, ये इनका ओवरऑल रिकॉर्ड है। हालांकि इस सीरीज में अगर आप देखोगे तो उन्होंने काफ़ी अच्छा किया, फर्स्ट मैच में सात not out की पारी रही, दो विकेट निकाले, दो ओवर की यहाँ पे पूरी बॉलिंग कराई। लास्ट मैच में चार रन बनाए, दो विकेट यहाँ पर भी निकाले और यहाँ पर भी पूरे दो ओवर कराए, तो दोनों मैच में दो दो ओवर कराए और बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। जॉस लॉरेंसन दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आ रहे हैं बैटिंग करने, छः मैच में एक सौ दो रन हैं, इक्यावन का एवरेज है, एक इनिंग में बॉलिंग है, एक विकेट है, तो लॉरेंसन भी ठीक ठाक पिक हो सकते हैं क्योंकि जो लास्ट इनका जो सेकंड मैच हुआ था उसमें ये बैटिंग करने यहाँ पे, सॉरी दोस्तों, तो सेकंड मैच में दोस्तों यहाँ पे लॉरेंसन बैटिंग करने यहाँ पे सुमेरर से ऊपर आए थे, तो इनको भी आप लोग ट्राई कर सकते हो, अच्छी हिटिंग करते हो तो इनको हिटिंग के लिए प्रमोट किया जा सकता है, तो आप लोग स्मॉल लीग में भी ले सकते हो। उसके अलावा एलियट कॉर्बेल का देखोगे टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के तीन मैच खेले हैं, पाँच रन हैं, दो का एवरेज है, उतना कुछ खास है नहीं। लिस्ट ए का देख सकते हो दस मैच में दो सौ पैंतीस रन, तेईस का एवरेज। टी टेन में पहली बार खेल रहे हैं और दो मैच खेले हैं इस सीरीज में, दोनों में फ्लॉप रहे हैं, तो इनको स्मॉल लीग में मत लेना, जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो क्योंकि विकेट कीपिंग अपनी टीम से यही कर रहे हैं। सैम पाटीदार तीन मैच चौबीस रन आठ का एवरेज, तो ये भी स्मॉल लीग के लिए कोई खास ऑप्शन नहीं है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जॉर्ज रिचर्डसन, इनका ठीक ठाक है, दोनों मैच खेले हैं, दोनों में दो दो ओवर की बॉलिंग कराई है और यहाँ पे दो मैच में तीन विकेट भी निकाले, तो इनको पिक कर सकते हो। पंद्रह मैच में तेईस ओवर चौदह विकेट इनके टी टेन करियर में। रियाज पलमर का दोस्तों देखोगे तो ये आपके जीएल के पिक हो सकते हैं, अट्ठारह मैच तिरपन रन नौ का एवरेज प्लस अट्ठारह मैच में तीस ओवर की बॉलिंग नौ विकेट। इस सीरीज में देखोगे तो फर्स्ट मैच में इनकी यहाँ पे बैटिंग नहीं आई, सेकंड मैच में दोस्तों उन्होंने बारह रन्स बनाए, दो विकेट निकाले और एक ओवर की बॉलिंग कराई, तो ओवर इनके कट रहे हैं, इनको बॉलिंग ज़्यादा नहीं दी जा रही, इस वजह से स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे, पर आप लोग इनको जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। थियो पुलमान दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, पांच मैच में छह विकेट अभी तक अभी तक टी टेन में ले चुके हैं और यहाँ पे देखोगे तो फर्स्ट मैच में दो ओवर कराई, एक विकेट निकाला, लास्ट मैच में एक ओवर मिला, विकेट नहीं मिला। टॉबी ब्रिटोन का दोस्तों देखोगे सोलह टी टेन के मैच खेले, इकतीस ओवर हैं, बीस विकेट हैं और दोनों मैच में दो दो ओवर कराई है, हालांकि विकेट लेस रहे हैं, पर दोस्तों ये भी प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अच्छी खासी स्पिन बॉलिंग कराते हैं और इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा यहाँ पे जो इनके बेंच पर बैठने वाले उनका भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ताकि इनमें से कोई खेल जाता है तो आपको पता रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे चार्लिस पैचर्ड अभी जो दो मैच इस सीरीज में हुए हैं उसमें नहीं खेले, इससे पहले ये खेल रहे थे। तो दोस्तों अगर ये बंदा खेलता है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इक्कीस मैच में एक सौ पचासी रन से सत्रह का इनका एवरेज है, इक्कीस मैच में उनतालीस ओवर की बॉलिंग, बाईस विकेट, लगभग दो ओवर कराते हैं, काफ़ी अच्छी हिटिंग भी करते हैं, तो ये खेलते हैं तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी जैंक यहाँ पे जैक कैंप का कोई खास रिकॉर्ड है नहीं, हालांकि ये भी विकेट कीपिंग कर लेते हैं, तो आप ये चीज़ यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब दोस्तों हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर उससे पहले अगर अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि फाइनल टीम जो मेरी होगी वो आपको मेरे टेलीग्राम पर मिलेगी, तो उसके लिए आप लोगों को टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने विकेट कीपिंग में पी गुजे को लिया है, इंपॉर्टेंट रहेंगे, ओपनिंग पर आते हैं, काफ़ी अच्छी हिटिंग करते हैं, तो बेस्ट ऑप्शन है। उसके अलावा मैंडी काफ़ी नीचे बैटिंग करने आते हैं, ओवरऑल देखोगे तो ठीक ठाक प्लेयर हैं, पर बैटिंग करने काफ़ी नीचे आते हैं, इस वजह से स्मॉल लीग में लेने का उनको कोई फायदा है नहीं। जे कैंप यहाँ पे खेलते हैं, एवरेज ऑप्शन है, उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं रखते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों बैटिंग सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे जे खान मस्ट पिक रहेंगे, स्मॉल लीग में लेके चलना, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, काफ़ी अच्छी हिटिंग करते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराते हैं। रोहित सिंह दोस्तों खेल जाते हैं, ट्राई कर सकते हो, टू डाउन पर बैटिंग करने आते हैं, काफ़ी अच्छे हिटर हैं और पार्ट टाइम ये भी बॉलिंग करा लेते हैं। लॉरेंसन आपके अगर आप लोग ट्राई करना चाहो इनको कर सकते हो, अगर इनको आप लोग ले रहे हो तो इनको फर्स्ट इनिंग में लेना जब जर्सी की टीम पहले बैटिंग करे, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा यहाँ पे नीचे रहता है। हालांकि इनको हिटिंग के लिए कभी भी प्रमोट किया जा सकता है, तो स्मॉल लीग में इनको लेके चल सकते हो, कोई ख़राब ऑप्शन नहीं है। मैंने यहाँ पे फिलहाल के लिए नहीं लिया, मैंने यहाँ पे जेनर को लिया जो आपको वन डाउन पर बैटिंग करते हुए देखेंगे और अपने टीम से इंटरनेशनल मैचेस खेलते हैं और इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो मैंने यहाँ पे इनको लिया है। इस सीरीज में भी देखोगे तो दो मैच में अच्छा खासा परफॉर्म इनका रहा है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे शकूर खेलते हैं, एवरेज ऑप्शन है। हमीद वर्दक भी यहाँ पे एवरेज है, बाकी नीचे यहाँ पे कोई खास ऑप्शन नहीं है। हालांकि जे सिंह ठीक ठाक रिकॉर्ड रखते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराते हैं, तो इनको आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। अब यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मैंने ट्रिबे को लिया है, मस्ट पिक है, ओपनिंग पर आ रहे हैं, दो ओवर दे रहे हैं और अच्छे खिलाड़ी हैं। एस अफरीदी आपको वन डाउन पे देखेंगे, दो ओवर देते हैं, काफ़ी बेहतरीन हिटर है, तो मैं यहाँ पे इनको लेके चलूँगा। पैचर्ड की दोस्तों बात करें, खेलते हैं, मस्ट पिक रहेंगे, पर अभी ये नहीं खेल रहे हैं। सुमेरर दोस्तों आपको टू डाउन पे बल्लेबाजी दे रहे हैं, दो ओवर दे रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वसीकरण आपको यहाँ पे ओपनिंग पर दिखेंगे और ओवरऑल अच्छा स्टार्ट रखते हैं, तो फिलहाल के लिए मैंने इनको भी लिया। लियाकत दोस्तों आपकी जीएल की काफ़ी अच्छी पिक रहेंगे, क्योंकि अपने टीम के ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, लगभग आपको एक से दो ओवर की बॉलिंग देंगे और थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, जीएल में ट्राई कर सकते हो। पाटीदार यहाँ पे अभी पहली बार खेल रहे हैं, उतना अच्छा कोई रिकॉर्ड मुझे लगा नहीं, तो इनको यहाँ पे मैं नहीं लूँगा। तो यहाँ पे दोस्तों फिलहाल के लिए मैंने इन चार ऑलराउंडर्स को अपनी टीम में पिक किया है। यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मैंने एफ खान को लिया है, मस्ट पिक है, दो ओवर देते हैं, काफ़ी अच्छी हिटिंग भी कर लेते हो, अगर मौका मिल गया यहाँ पे बैटिंग का तो बैटिंग भी आपको करते हुए दिख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, इनको लेके चलें। रसूल अहमदी भी दोस्तों रिसेंट में काफ़ी अच्छा किया, दो दो ओवर करा रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे इनको भी लिया। ब्रिटोन दोस्तों इस सीरीज में दो मैच खेले हैं, दोनों में फ्लॉप रहे, पर फिलहाल के लिए मैं इनको फिर भी लेके चलूंगा क्योंकि विकेट टेकिंग स्पिनर है, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, मैंने यहाँ पे इनको भी लिया है। उनके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ पे पुलमान को भी लिया है। फर्स्ट मैच में दो ओवर कराई, लास्ट में एक ओवर मिला, पर दोस्तों ओवरऑल इन्होंने भी काफ़ी अच्छा किया, तो मैंने यहाँ पे इनको भी पिक किया। अब इनके अलावा आपके पास यहाँ पे ऑप्शन है यहाँ पे पलमार। पलमार दोस्तों आपके जीएल के पिक रहेंगे, इनको जीएल में ट्राई कर लेना। बेहर की दोस्तों बात करें, ये भी अपने टीम के इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, दो ओवर लगभग कराते हैं, हालांकि जो फर्स्ट मैच हुआ उसमें एक ओवर मिला, पर ये भी दो ओवर कराते हैं, आपके जीएल के काफ़ी अच्छी पिक रहेंगे क्योंकि स्मॉल लीग में लोग लेके नहीं आएंगे, पर जीएल के काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। ये अंदर भी दोस्तों यहाँ पे ये काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, ये भी दो ओवर देते हैं और ठीक ठाक प्लेयर हैं, अच्छा खासा रिकॉर्ड रखते हैं। रिचर्डसन दोस्तों एक आपके स्मॉल लीग के लिए भी सेफ ऑप्शन हो सकते हैं, यानी कि ट्रम्प पिक बन सकते हैं क्योंकि सिलेक्शन इनका काफ़ी कम है, पर दोस्तों दो दो ओवर करा रहे हैं और ठीक ठाक रिकॉर्ड भी रखते हैं। तो अगर जर्सी की टीम पहले बॉलिंग करे तो उसके में आप लोग रिचर्डसन को भी लेके चल सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने नहीं लिया, मैंने यहाँ पे इन चार बॉलर्स को अपनी टीम में पिक किया। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी ट्रिवे को दी है, वाइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पे अफरीदी जूनियर को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन रहेंगे वो यहाँ पे जे खान अच्छे ऑप्शन रहेंगे और इनके अलावा आपके पास स्मॉल लीग में यहाँ पे देखोगे तो सुमेरर। तो ये चार बेस्ट ऑप्शन है, आप लोग इनमें से सीवीसी किसी के साथ भी जा सकते हो। तो ये चार बेस्ट है, आपको जिसको करना हो कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे ट्रिबे और अफरीदी को किया है। अगर इस टीम में दोस्तों कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको मैं टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए thank you so much दोस्तों।